हाय एवरीवन, जैसा आप सभी जानते हैं कि cbse ने क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए registration प्रारंभ कर दिया है और बहुत कम समय दिया है। 15 दिसंबर से registration प्रारंभ हुआ है और इसकी अंतिम तिथि 30 दिसंबर है। बहुत कम समय मिला है और इसमें जो लोग registration का काम करते हैं उनके लिए काफ़ी चैलेंजिंग टास्क होता है फ़ोटो को crop करना। डाटा एंट्री तो कर लेते हैं, स्टूडेंट डिटेल तो हम अपने एक्सेल सीट में आसानी से भर लेते हैं, लेकिन हमारे सामने जो सबसे बड़ी समस्या होती है कि सारे स्टूडेंट के photograph को तैयार करना, वो भी डिज़ायर्ड साइज़ में। डिज़ायर्ड फाइल साइज़ में हम तो photograph को कन्वर्ट कर लेंगे, लेकिन सबसे जो टिपिकल टास्क होता है वो फ़ोटो को crop करना होता है। चलिए तो आज हम जानकारी देते हैं कि एडोब फोटोशॉप के माध्यम से कैसे स्कैन किए हुए इमेज को हम आसानी से वन क्लिक में ऑटोमेटिकली crop कर लेंगे और उस photograph को strighten कर लेंगे। इसके लिए जिस एडोब फोटोशॉप के वर्जन की आवश्यकता होगी उसका नाम है एडोब फोटोशॉप सी एस 8.0। ध्यान से देखिएगा, एडोब फोटोशॉप का सी एस वर्जन 8.0 की आवश्यकता होगी। I hope you all are stay with us and I will get your great support. तो चलिए हम कंप्यूटर की स्क्रीन पर आपको ले चलते हैं। हम एडोब फोटोशॉप को ओपन करेंगे। एडोब फोटोशॉप सी एस, ध्यान से देख लीजिए, एडोब फोटोशॉप सी एस 8.0 यही वर्जन होना चाहिए। यहाँ एडोब फोटोशॉप सी एस लिखा हुआ है और यहाँ इसका वर्जन दिख रहा है 8.0। इस सॉफ्टवेयर की मदद से हम आसानी से फ़ोटो को crop कर सकते हैं और strighten भी कर सकते हैं, यानी कि photograph तिरछा भी होगा तो उसको तो वो सीधा हो जाएगा। सबसे पहले हम अपने photograph को ओपन करेंगे जिसको कि हमने स्कैन करके रखा है। यहाँ से जैसे मान लीजिए कि यह photograph हमने स्कैन करके रखा है, तो यहाँ कुल 16 कैंडिडेट्स हैं। कंट्रोल के साथ प्लस करेंगे तो यह जूम होगा, कंट्रोल और प्लस करेंगे तो जूम होगा, कंट्रोल माइनस करेंगे तो जूम आउट होगा। फिर हमें फाइल मेनू में जाना है और यहाँ नीचे आएंगे तो ऑटोमेटिक ऑप्शन एक हमें मिलेगा और सब मेनू में जाएंगे और यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा crop एंड strighten फ़ोटोज़। इसको क्लिक कर देंगे तो यह हमारे स्कैन किए हुए इमेज को स्कैन करेगा और उसमें से एक एक फ़ोटो को crop करेगा और उसे strighten भी कर देगा, यानी कि सीधा भी कर देगा। अभी एक मिनट के अंदर सारे फ़ोटो crop हो जाएंगे और strighten भी हो जाएंगे।
देखिए सारे photograph हो चुके हैं और strighten हो रहे हैं। इसके बाद से हम पहले फ़ोटो को ओपन करेंगे और फिर कंट्रोल प्लस से इसे जूम करेंगे और इनका रोल नंबर देख लेंगे। इसको सेव करते समय इसको क्लोज करेंगे तो सेव का ऑप्शन आएगा और यहाँ पर हम इनका रोल नंबर दे देंगे या registration में इनका जो सीरियल नंबर है वो सीरियल नंबर यहाँ हम दे देंगे और सेव करेंगे तो फिर हमसे ये पूछेगा कि इसको किस क्वालिटी में आपको सेव करना है। यहाँ हाई क्वालिटी है और क्वालिटी का वैल्यू है एट, तो यहाँ हम अगर फोर टाइप कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली लो क्वालिटी में हो जाएगी। जैसा आप सभी जानते हैं कि फ़ोटो की साइज़ 40 किलोबाइट या उससे नीची होनी चाहिए, तो हम लो क्वालिटी में सेट करके ओके कर देंगे। तो पहला photograph सेव हो चुका है। फिर कंट्रोल प्लस करके इसे जूम करेंगे तो यहाँ हमें नाम दिख जाएगा और इनका जो रोल नंबर होगा यहाँ क्लोज करेंगे, सेव का ऑप्शन आएगा, सेव का ऑप्शन आएगा, यस कर देंगे। इनका जो सीरियल नंबर होगा, जैसे मान लीजिए कि टू है या registration में जो इनका सीरियल क्रमांक है वह क्रमांक दे देंगे, सेव करेंगे तो फिर यहाँ क्वालिटी आएगी और फिर क्वालिटी में फोर कर देंगे तो लो क्वालिटी हो जाएगी और ओके करेंगे तो यह सेव हो जाएगी। फिर तीसरा फ़ोटो हमारे सामने आएगा और फिर इसे क्लोज करेंगे, यस करेंगे, फिर इनका सीरियल क्रमांक देंगे, फिर सेव करेंगे, फिर हम क्वालिटी फोर कर देंगे। अगर हम कुछ फ़ोटो को सेव करते समय क्वालिटी फोर कर देते हैं तो ऑटोमेटिकली लो क्वालिटी में हमारे फ़ोटोज़ आने लगेंगे। कंट्रोल प्लस से जूम करेंगे, फिर सेव करेंगे और फिर यस करेंगे, इनका सीरियल क्रमांक दे देंगे फोर और फिर सेव करेंगे और फिर फोर से हम इसे लो क्वालिटी में सेव करेंगे। ऐसा करके हम एक एक फ़ोटो को बड़ी आसानी से crop और strighten कर सकते हैं। अगर आप registration का काम करते हैं और आपके सामने एक टिपिकल टास्क है कि फ़ोटो को कैसे आसानी से crop करें, तो यह मेथड आपके लिए काफ़ी सूटेबल है। आसानी से आप किसी फ़ोटो को crop और strighten कर सकते हैं और बहुत तेज़ी से सारे photograph को अलग-अलग तैयार कर सकते हैं। जब हम registration करते हैं तो सारे क्लास टीचर को उनका सीरियल नंबर बता देते हैं। जैसे क्लास वन में सिक्सटी स्टूडेंट हैं तो उनका सीरियल नंबर वन टू सिक्सटीन होगा। अगर उनके दूसरे सेक्शन में भी सिक्सटी स्टूडेंट हैं तो उनका सीरियल नंबर सिक्सटी वन टू 120 हो जाएगा। तीसरे सेक्शन में भी अगर 60 स्टूडेंट हैं तो उनका सीरियल 121 टू 180 हो जाएगा। और जब हम फ़ोटो सेव करते हैं तो उनके सीरियल नंबर का ही इस फ़ोटो का नाम दे देते हैं, तो अपलोड करने में हमें आसानी होती है। अगर ये तरीका आप पहले से जानते होंगे तो काफ़ी अच्छी बात है। अगर आप नहीं जानते हैं तो इस तरीके से बहुत आसानी से आप photograph और strighten कर सकते हैं। अगर जानकारी अच्छी लगी तो आपका समर्थन चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।